जैसा कि आप देख सकते हैं, इस पिच पे बिलकुल भी घास नहीं है और पिच बिलकुल ड्राइ है। स्पिनर्स को मदद मिल सकती हैं आज, तोनो पारी में मिडिल ओवर्स काफी महतुपूर होने वाले हैं। कैप्टन ने यहां टॉस जीत कर तुरंथी बल्ले बाजी का निर्णय ले लिया है। आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों की खिलारी जो आज मैदान में उतरेंगे। स्वागत है आप सब का इस शानदार सेडियम में अमपार नई गेन के साथ पिछ की तरह बढ़ते हुए, फीलिंग टीम पूरी तरह से तयार लग रही है, हाँ पर तेज गेन बास को लाया गया है। सब तयार इनिंग्स की पहली गेन के लिए बल्ले के बीच से निकला ये शॉर्ट क्राउड में जा गिरेगा। गेन बाद लाइज से चुकिया और वाइब ऑल का इसारा है। स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का अनंद उठा रहे हैं आसानी से खेला एक रन के लिए खूबसूरत थ्रो बिल्कुल स्टम्स के उपर देखना होगा क्या गेन बाज शॉट पिज गेन की कोशिश करेंगे इस पिज पे अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा अच्छा कवर किया यह त्रो को बहु मूल ले रन बचाया अपने टीम के लिए कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज़ किया है सुन्दर शॉट गैप में सीधा चार रन के लिए जब यह फुल फॉर्म में होते हैं गेंद बाजों के छक्के छुड़ा देते हैं पूरी तरह से चुग गए बढ़िया के बाजी बल्ले बाज पिछली गेंद पर बड़े अनकमफर्टबल लगे और यह थे रन दर्शकों में किसी को लेना पड़ेगा यह कैच्छ गेंद सीधा बल्ले के बीच से निकली वहाँ दर्शक बले के था मिकली अगेंद भी अज़ड़ बीच से निकली अगेंद बल्ले बीच निकली अगेंद घड़कों मेंड़ों मैं अगेंद बल्कूल गनिक नहींकर पाए बल्लेबाज बल्लेबाज जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे हूंगे करारा प्रहार बल्लेबाज का छे रन के लिए बल्लेबाज एक दम पीच से निकली एगेन एक रन के लिए तौछा। प्रेडी में इसे जरूर शामिल करना चाहिए स्पिनर आया है अटैक में इसके साथ पाउर प्ले समाप्त हुआ आसानी से खेला एक रन के लिए वाइड थ्रो खेलारी द्वारा तगरा शौर बले के एक दब बीच से निकली अगें वाह क्या क्लीन बाक्विंग छेरन स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का अनद उठा रहे हैं और क्या शौर्ट लगाया है फील्डर्स बने दर्शकों किसी को लेना पड़ेगा यह कैच दर्शक इस पचास रन को अपने तालियों से सराते हुए बहुत ही अच्छी पारी क्या यह इस 50 को एक बड़ी पारी में तबदिल कर पाएंगे चलो देखते हैं ठीक से टाइम नहीं कर पाए वहाँ देखते हैं स्पिनर को इस पिच पर कितना पर्चीस मिलता है बैतरीन ग्रानिंग बिट्वीन दोनों बल्लेबाज उनके बीच आसानी से खेला एक रन के लिए केम बाजी काफी डिसिप्लिन रही है अब तक अब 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 मिल गया विकेड़ किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है के लाडी ने ऐसा लगा मानों बिजली के रफतार है इनके पास कप्तान ने बड़िया फील्ड लगाई है और गेन बाज भी फील्ड के अनुसार ही गेन बाजी कर रहे है है अच्छा शॉड़ बस सिंगल मिलेगा कि अच्छाइब लंबा शॉट खेलने का प्रयास और गेंज सीधा फील्डर के हातों में पविलिन के और जातु हुए बनले बाद बड़े हताश कि अपनी पारी की शुरुआत में संबल कर खेलना होगा बल्ले बाद को सिंगल लेकर बल्ले बाद अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं गेंबाद अपने प्रिफॉर्ड हैं से गेंबाद ही करते हुए काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गल्ती फिर ना दोर आए तेज गेंद बास को लाया गया है समझ नहीं आया हमें क्या करना चाहते थे बल्ले बाद इन्हें वापस प्रविलन लॉटना पड़ेगा और याओ जाना होगा बिना खाता खुले बल्ले बास प्रविलन का लंबा रस्ता तैय करते हुए अन्ती मोवर्स के लिए विकेट्स को हाथ में रखना बहुत इंपॉर्टन होगा और याओ जाना होगा बिना खाता खुले प्रविलन की और जातु हुए बल्ले बाद बड़े हताश क्वालिटी गेंबाजी कप्तान की फील्ड प्लेस्मेंट भी काफी अच्छी रही है और याओ जाना होगा बिना खाता खुले गेंबाज की शानदार गेंबाजी क्या कमाल की हैट्रिक काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गल्ती फिर ना दोर आए अच्छी एक्यूरिसी दिखा रहे हैं गेंबाज अपने स्पेल में चतुराई से गेंबाजी कर रहे हैं गेंबाज बड़े शॉट मारने के पहले बल्लेबाज को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा तो बहुती बहतरी गेंबाजी बल्लेबाज को बिलकुल परेशान करते हुए यहां पर आसानी से खेला एक रन के लिए और सटीक थ्रो की अपेक्षा थी यहां पे इनिंग्स की समाप्ती सलामी बल्लेबाजों को जल्दी पैड़ अप करके वापस क्रीज पर उतरना होगा तो लक्ष हमारे सामने हैं देखते क्या इस लक्ष को यह बैटिंग टीम पूरा कर सकती है या नहीं सब तैयार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए बढ़िया प्लेस्मेंट कुछ रंज जरूर मिलेंगे बल्लेबाज को किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतु पूर होते हैं बहुती शांदार प्लेस्मेंट और शार रंड मिलेंगे यहां पर रंडरेट को नियंद्रन में लाने के लिए विकेट्स की आवश्यक्ता है फील्डिंग तीम को स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का आनंद उठा रहे हैं कि अब बढ़ी अचार रंगें बल्ले से लगते ही उसका परिणाम तैथा आक्रमक फील लगाई है कप्तान ने अब दिल्चस्प फील लगाई है कप्तान ने आसानी से खेला एक रंटीलियम गेंबाज साइड चेंज करते हुए रांद विकेट अब गेंबाजी करेंगे करेंगे यह अच्छा वामें लेकिन बांडरी की दूसरी तरफ आसानी से खेला एक रंट के लिए किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतु पूर होते हैं अच्छा शौट दो रंड मिल सकते हैं यहां गेंबाज साइड चेंज करते हुए रांद विकेट अब गेंबाजी करेंगे जबर्दस गेंबाजी ज्यादा कुछ कर नहीं पाए बन लिबाज वहां काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गल्ती फिर ना दौर आए कहना होगा कि यहां पर शॉट सेलेक्शन वहतर हो सकता था ओवर्द विकेट गेंबाजी करने का निन में और याओ जाना होगा बिना खाता फुले बनले बास पेविलिन का लंबा रस्ता तैय करते हुए चत्युराई से गेंबाजी कर रहे हैं गेंबाज दमदार शॉड और यह चक्टा झाल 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 यह छाल कि अपनाराय अटाक में सिंगल रोकने के लिए पॉइंट फील्डर तैनाथ यह अच्छा शौर्ट गेन हवा में लेकिन बाउंडरी की दूसरी तरफ गेन बाज साइड चेंज करते हुए राउंद विकेट अप गेन बाजी करेंगे कमाल की बल्लेवाजी खूब सूरच शौर्ट दर्शकों ने बड़िया माहौल बनाया है आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही हुने चार रन बॉका मिला और कैशिन किया बल्लेवाज ने कवर पे फील्ड तैनाथ जब यह मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है बहुत सुन्दर खूब शुरस शौट चार रन के लिए ओवर दुविकेट गेंद बाजी करने का निदम है बना शौट भैतरिं टाइमिंग छे रन के लिए स्पिन गेंद माज वापस आते हुए गेंद बाज साइड चेंज करते हुए राउंद दुविकेट अब गेंद बाजी करेंगे रन्स मिलेंगी यहाँ पर गैप में खेलाए बल्ले बाज ने कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज किया है आसानी से खेला एक रन के लिए काफी मेहनत करनी पड़ी ये त्रोक कलेक करने में कि अग्ली गेंद कहा जाने वाली है कि अग्ली तेज करारा शौट चार रन के लिए क्या फूट टाइमिंग थी बल्ले बाद अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा अच्छा शॉर्म में एक अब देख लाए जिल्कुश ओगे ये शॉट लिखकर अब देख गेन बाद अटक में तेज गेंद बाजी को खेलना फसंद करते हैं ये बल्ले बाज चौका बैतरी शौर्ट बल्ले बाज द्वारा दोनों बल्ले बाज एक दूसरे को मबारच देए